Hey guys, Vishvesh here. Reliance करने वाला है अपने नंबर अनाउंस मार्केट आवर के बाद, और कैसे मूव कर सकता है रिलायंस की वजह से कल NIFTY देखते हैं। तो रिलायंस का ये चार्ट है, रिलायंस के चार्ट पे ब्यूटीफुल फ्लैग बना है। मेरा इस चार्ट का टारगेट 3000, 3030 है। अब रिलायंस की जब बात करते हैं तो फंडामेंटल डेटा देखना है का मेरे हिसाब से ज़्यादा सेंस बनता है, बिकॉज नंबर्स है। 2,34,000 करोड़ का इनकम एक्सपेक्टेड है, 18,227 करोड़ का प्रॉफिट एक्सपेक्टेड है। अगर आप ओवरऑल देखोगे तो income quarter on quarter almost 4 to 5% ऊपर आनी चाहिए। स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेड है from oil and chemical segment, जिसको O N C, O two C segment कहते हैं। मेरे हिसाब से this is something which everybody would be watching. 13% higher होना चाहिए quarter on quarter. Reliance retail के नंबर ऑफ जो स्टोर्स ओपन है उसका फिगर बड़ा आना चाहिए, and that is something which is we are looking at. तो रिलायंस रिटेल का मेरे हिसाब से something which everybody expect a very good number. Income is something around 84,270 crore के आसपास एक्सपेक्टेड है। अब रिलायंस जियो जो मेरे हिसाब से सबसे बड़ा एक यू नो टेलीकॉम स्टॉक के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, तो इनकम 26,000 करोड़ का एक्सपेक्टेशन है, 5,330 करोड़ का यू नो रेवेन्यू एक्सपेक्टेशन है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट फिगर मेरे हिसाब से रिलायंस जियो में है वो है नेट सब्सक्राइबर एडिशन। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर शायद एक्सपेक्टेशन बहुत बड़ी नहीं है, मतलब डिक्लाइन होगा, लेकिन पिछले 8 क्वार्टर से बहुत अच्छा ग्रोथ देखा गया है नेट सब्सक्राइबर एडिशन में। सो 48.1 करोड़ एक्सपेक्टेड सब्सक्राइबर बेस होना चाहिए कंपेयर टू 47.1 करोड़। अब बात करें ओवरऑल यू नो मार्जिन की, तो मुझे लगता है कि रिलायंस जियो का मार्जिन 52.3 विच इज स्टेबल रहना चाहिए। और आरपू, आरपू मतलब एवरेज रेवेन्यू पर यूजर, वो 188.8 के आसपास है। अब मेरा ये एक्सपेक्टेशंस है based on whatever little that my studies कि आने वाले कुछ दिनों में हम uh, टेलीकॉम में टैरिफ हाइक देख सकते हैं। इसकी वजह से मैं रिलायंस पे भी बुलिश हूँ, इवन मैं यू नो आइडिया पे भी बुलिश हूँ, and we will have a very separate video on the Idea in a later you know week. But my expectation इसके ठीक ठाक नंबर होने चाहिए, स्टॉक ऊपर रहना चाहिए। अब अगर हम बात करते हैं चार्ट uh, की, तो ये है चार्ट रिलायंस के इंप्लाइड वॉलेटिलिटी का। सी, रिजल्ट से पहले हमेशा इंप्लाइड वॉलेटिलिटी देखी जाती है, तो इंप्लाइड वॉलेटिलिटी 32 33 के आसपास है, विच इज़ लास्ट जो रिजल्ट था उसके अराउंड में ही है। और आज बहुत अच्छा हुआ है रिलायंस में, ओआई डिक्लाइन हुआ है और प्राइस अप आया, मतलब short covering ahead of the result. मेरे हिसाब से ये पॉजिटिव माना जाएगा। Options implied volatility is not indicating much. अब अगर हम options का डेटा देखते हैं तो दो ही चीज़ मेरे से हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट है। 3000 के कॉल में, ये परसों की एक्सपायरी का है, 25 अप्रैल वाली, 55 लाख शेयर्स है 3000 के कॉल में। यू नो मुझे लगता है 3000 will act as some sort of a resistance. अगर 3000 के ऊपर गया तो ही यहाँ पे अनवाइंडिंग आएगी, लेकिन आईवी अगर थर्टी, थ्री, टू थर्टी थ्री के आसपास है तो ये 21 वाला ऑप्शन अगर फ्लैट भी खुलता है या थोड़ा भी ऊपर जाता है तो ये 15-16 के आसपास आएगा, बिकॉज आईवी कम हो जाएगी, एटलीस्ट 5 से 10 पॉइंट का आईवी का यू नो डिक्लाइन एक्सपेक्टेड होता है generally around the result अब रिलायंस का अगर हम चार्ट देखते हैं तो मेरे हिसाब से ब्यूटीफुल फ्लैग है। इस फ्लैग का अपसाइड में टारगेट 3000, 3030। अब स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए कल के पॉइंट ऑफ व्यू से, सबसे पहले समझिए, अगर नंबर फ्लैट आते हैं और अगर रिलायंस यहीं कहीं रहता है तो मेरे हिसाब से कल के लो के स्टॉप लॉस से 2920 के स्टॉप लॉस से आपको लॉन्ग जाना चाहिए, 3000, 3030 तक के टारगेट आना चाहिए। अगर नंबर वीक आए तो मेरे हिसाब से ये इस रेंज तक आ जाता है 2900, तो यहाँ लॉन्ग करना है। शॉर्ट मैं नहीं मानूंगा बिकॉज मुझे लगता है बहुत ज़्यादा डाउन साइड नहीं है स्टॉक में। अब नंबर बहुत अच्छे आ जाते हैं और ये गैप से खुल जाता है 3000 क्या, तो वेट करिए क्योंकि 3000 के कॉल में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। उस सूरत में अगर ये पुल बैक करता है 2980 फिर एंटर करिए और फिर बाद में हम 3030 तक जा सकते हैं। तो फ्लैट खुले तो बाय करो, थोड़ा नीचे खुले तो बाय करो, बहुत नीचे जाए तो 2900 तक की वेट करो, और बहुत अगर ऊपर खुल जाए तो 3000 के आसपास खुले तो मेरे हिसाब से पुल बैक की वेट करो, 3000, 3030 एक्सपेक्टेड है। तो ये रिलायंस की ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है। अब बात करते हैं Bank Nifty की। जैसे हमने कहा था एग्जैक्टली वैसे हुआ। कल के सेशन में हमने बात की थी कि Bank Nifty ऊपर खुलेगा, ये लाइन के आसपास में एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस है, उसके बाद पुल बैक आया, पूरा दिन कुछ नहीं किया, टूवर्ड्स एंड हमने ये राइस देखा। ये राइस का क्लोजिंग बहुत अच्छा है, 48,000 के आसपास के आसपास, 350 पॉइंट ऊपर है। डाउ फ्यूचर 212 पॉइंट, जब हम क्लोज हुए थे तब 180 पॉइंट के आसपास था। मेरे हिसाब से बहुत अच्छा क्लोज है Bank Nifty का। मेरे हिसाब से Bank Nifty is heading for 48,200, 48,400। तो यहाँ पे Bank Nifty में खरीदारी करनी चाहिए 47,800 के स्टॉप लॉस के साथ में। तो स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, अगर फ्लैट खुले तो लॉन्ग करो, मार्जिनली नीचे खुले तो लॉन्ग करो, 47,700 का स्टॉप लॉस रखो। अगर 47,200, 300 की रेंज में खुलता है तो पुल बैक की वेट करो, 47,400, 500 का आपका टारगेट होगा। तो दोनों तीनों सिनारियों में लॉन्ग है। मेरा शॉर्ट का व्यू नहीं है तो मैं बहुत ज़्यादा यू नो नेगेटिव नहीं हूँ। ओवरनाइट क्या होता है मुझे नहीं पता। इस वक्त मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ पाँच बज के दस मिनट मंडे पे। रिलायंस के नंबर्स अभी तक नहीं आए हैं, ना ही अभी यू नो ग्लोबल मार्केट में कोई टेंशन है। अब बात करते हैं NIFTY की। NIFTY beautiful head and shoulder, कल मैंने आपको ये ऑलरेडी बताया था कि मेरे हिसाब से 22,300 के ऊपर जाना चाहिए। This is what it looks like. बाईस छः सौ, बाईस पाँच सौ तक जा सकता है। एक्सपेक्टेशन फ्लैट खुले लॉन्ग करो, थोड़ा नीचे आया लॉन्ग करो, बाईस चार सौ के ऊपर जैसे ही जाता है मुझे लगता है बाईस पाँच सौ, पाँच सौ पचास तक जाना चाहिए। और रीज़न क्या, रिलायंस, रिलायंस की वजह से अच्छा रहेगा। आज एच डी एफ सी बैंक के नंबर्स के बाद एच डी एफ सी ने भी वही किया, 1560 के आसपास रेजिस्टेंस लिया और नीचे आ गया, तो रिलायंस का मान सम्मान आ गया। कल H D F C bank शायद सपोर्ट करेगा अगर रिलायंस वीक होगा, तो NIFTY को हम गिरने नहीं देंगे। अब बात करते हैं लास्ट में आ, कौन से ऐसे stocks है जो मैं कल लॉन्ग करना चाहूँगा। सबसे पहले कल जो मैंने कैनरा बैंक कहा था गाइस, 600 का टारगेट मैंने ये वीक में कहा था, आज ही हो गया। I feel very lucky about that, तो वो चल गया। अब जो मुझे कल के लिए एक स्टॉक अच्छा लग रहा है वो एम एन एम।
ब्यूटीफुल ब्रेकआउट है, ऊपर खुला, खुलने के बाद सपोर्ट लिया, अब मुझे लगता है यहाँ से ऊपर जाना चाहिए। तो 2080 के स्टॉप लॉस से लॉन्ग करना है, मुझे लगता है अपसाइड में 2120 तक जा सकता है। दूसरा एक स्टॉक जो मुझे लॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा लग रहा है वो है आई ई एक्स, one forty eight ninety के आसपास का क्लोज है, 146 का स्टॉप लॉस रखना है मेरे हिसाब से, यहाँ पे कहीं पे स्टॉप लॉस रखना है। 156, 155 तक के टारगेट हो सकते हैं। सो, सारा सिनेरियो क्लियर कर दिया है मैंने। रिलायंस का फ्लैट खुले तो लॉन्ग करो, थोड़ा सा नीचे आए तो लॉन्ग करो, अगर बहुत ख़राब नंबर आते हैं तो 2900 आएगा तो लॉन्ग करो, शॉर्ट का मेरा व्यू नहीं है। अपसाइड में 3000 के आसपास आए तो बुक कर लो, 3000 के ऊपर जाता है 3030 तक जाएगा, बिकॉज 3000 में हाईएस्ट कॉल ओपन इंटरेस्ट है अबाउट 50 लाख। Bank Nifty 47 800 700 47 700 के स्टॉप लॉस से लॉन्ग रहना है, 48 300 48 400 टारगेट है। निफ्टी 22 300 के नीचे स्टॉप रखना है, 22 270 के आसपास, 22 450 500 तक जा सकता है। तो गाइज ये था आज का market analysis. Let me know in the comments how are you liking and I will be making some more. Thank you so much, have a good day, bye bye.